हेलो बच्चों, welcome you on Phoenix Edu. आज हम छोटे से टाइम में एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट सीखने वाले हैं। थ्री डी ट्रांजिशन एलिमेंट में मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या होता है या तो वो कैसे बदलता है। अभी देखो, पहले तो ये याद कैसे करना है वो समझ लो। थ्री डी ट्रांजिशन सीरीज हम याद करते हैं science teacher very clever man phaco निकुजन। अब मैं ये बोलता हूँ ना तो बच्चे मुझे ही फेंक देते हैं, लास्ट में बोलते थे फैको निकुंज, निकुंज सर नाम है तो मुझे ही फेंक देंगे। कुछ भी करो याद होना चाहिए, science teacher very clever man phaco Pnictogen. अभी देखो मेल्टिंग पॉइंट है ना वो डिपेंड करता है उसके बीच में अट्रैक्टिव फोर्स कैसा है। अगर दो मॉलिक्यूल के बीच में अगर भाई प्रेम ज़्यादा है, दो लोगों के बीच में ज़्यादा प्रेम है तो वो नज़दीक रहेंगे, अलग करने के लिए किसी और को उतना ही ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी। वैसे ही क्या होता है, अगर दो मेटल के मॉलिक्यूल के बीच में, एटम के बीच में अगर ज़्यादा अट्रैक्टिव फोर्स है तो क्या होगा, वहाँ पे ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी मेल्ट करने के लिए। तो यहाँ पे मेटल है, मेटल के बीच में होगा क्या, मेटालिक बॉन्ड। अभी वो मेटालिक बॉन्ड किसके प्रपोर्शन में होगा, जहाँ पे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे वहाँ पे मेटालिक बॉन्ड भी ज़्यादा स्ट्रांग होगा। तो एक नीचे रीज़न लिख दे भाई कि मेटालिक बॉन्ड जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अब जितना मेटालिक बॉन्ड ज़्यादा उतना वहां पे क्या होगा, अट्रैक्शन। मतलब होगा क्या भाई, तो उसे मेल्ट करने के लिए ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी। तो अभी यही लिख लो कि उसका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। चलो इसमें से देखो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, या तो किसके ज़्यादा है। तो जब कभी भी आप यहाँ तक पहुँचते हो, स्कैंडियम से लेके क्रोमियम तक पहुँचते हो, तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं। इसमें कितने हैं, एक अनपेयर्ड यहाँ पे, दो यहाँ पे, तीन। इसमें टोटल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखो कितने हो गए, सिक्स अनपेयर्ड हो गए, मतलब मैक्सिमम है ना। तो इसी वजह से इसका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या होगा, मैक्सिमम। अब आफ्टर क्रोमियम जब आप जिंक तक पहुंचते हो तो again number of unpaired electron कम होते हैं। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कम है तो मेटालिक बॉन्ड भी वीक होगा और उसका मेल्टिंग पॉइंट भी कम होगा, मतलब वो कम टेम्परेचर पे भी मेल्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ से क्या होगा, तो भाई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कम, मतलब मेल्टिंग पॉइंट अगेन क्या होना शुरू होगा, डिक्रीज। यहाँ पे क्या होता है, तो भाई मेल्टिंग पॉइंट जो है वो इंक्रीज होना शुरू होता है। क्लियर? तो मैक्सिमम किसके होते हैं, क्रोमियम। इसके नीचे कौन आता है, तो ये याद रखना है हमें कर्मोव।
कौन आता है? कर्मोव, मतलब कि क्रोमियम, मोलिब्डेनम एंड टंगस्टन। इसके मेल्टिंग पॉइंट मैक्सिमम होंगे इनटू रिस्पेक्टिव देयर सीरीज। तीनों में से मैक्सिमम टंगस्टन, फिर मोलिब्डेनम और फिर क्रोमियम। पर अगर थ्री डी सीरीज में पूछे तो क्रोमियम, फोर डी में पूछे तो मोलिब्डेनम एंड फाइव डी में पूछे तो टंगस्टन। एक एक्सेप्शन याद रखना, सबका पहले इंक्रीज, चलो यहाँ से बढ़ा, इधर बढ़ा, इधर भी बढ़ा, फिर यहाँ से धीरे धीरे कम होना शुरू होगा। ऐसा बोल दिया हमने कि भाई चलो इसका कम हुआ, यहाँ से धीरे धीरे क्या शुरू हुआ, कम होना शुरू हो गया। एक एक्सेप्शन है, मैंगनीज का एक्सेप्शनली लो होगा। क्यों लो होगा? Because of its packing structure, या तो हम बोल देते हैं लेटाइस स्ट्रक्चर। याद रहेगा, क्रोमियम तक बढ़ेगा फिर उसके बाद कम होगा। एक बस अकेला है मैंगनीज जिसका एक्सेप्शनली लो मेल्टिंग पॉइंट देखने को मिलता है। Thank you.